Hello everyone, I am Vaani and welcome to E4English. आज का हमारा लेसन है rules for making comparative and superlative adjective. आज के इस लेसन में हम सीखेंगे कि किस तरह से कंपैरेटिव और Superlative adjective को बनाया जाता है, इसके रूल्स क्या हैं। हम इससे पहले की वीडियो में कवर कर चुके हैं three degrees of adjective, positive, comparative and superlative. तो इस लेसन को देखने से पहले, समझने से पहले आपको इन तीन डिग्रीज के बारे में पता होना चाहिए। अगर आप इस चैनल पर नए हो और इसकी नॉलेज आपको नहीं है, इस टॉपिक की नॉलेज नहीं है, तो आप ये वीडियो देख सकते हो हमारे चैनल पर। और जितने भी लेसन्स हैं, अगर आप उसकी पीडीएफ चाहते हो, eBooks खरीदना चाहते हो, तो आप विजिट कर सकते हो www.vaaniclasses.com, जो कि एक वेबसाइट है और जहां पर आप जितने भी लेसन्स हैं इन सबकी पीडीएफ ले सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का lesson, rules for making comparative and superlative adjective. तो इस लेसन को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि Syllable क्या होता है। Syllable क्या है, जिसे हम हिंदी में उच्चारण इकाई या शब्दांश कहते हैं, शब्द का अंश जिसे हम कहते हैं। तो Syllable क्या है? उच्चारण की एक इकाई जिसमें एक स्वर ध्वनि होती है। जब आप किसी भी वर्ड का उच्चारण करते हो, उसको बोलते हो, तो उसको बोलते वक्त जो एक स्वर की ध्वनि आती है उसे हम Syllable कहते हैं। तो जितने स्वर की ध्वनि आएगी उतने ही उसमें syllables होंगे। चलिए इसे और डिटेल में समझते हैं जिससे कि आपको ये इजी हो जाएगा समझना। Syllable is a sound of a vowel in a word. तो एक शब्द में Syllable जो है एक स्वर की ध्वनि है। Number of syllables in a word depends on the number of vowel sounds. तो जितने भी वाउल साउंड्स होंगे, जितने भी स्वर की ध्वनियाँ होएगी एक शब्द में, उतने ही उसमें syllables होंगे। किसी शब्द में शब्दांशों की संख्या वाउल साउंड्स की संख्या पर निर्भर करती है। तो जितने भी वाउल साउंड्स होंगे उस शब्द में, उतने ही उसमें शब्दांशों की संख्या होगी। जैसे आपको पता है कि वाउल स्वर कितने होते हैं? फाइव होते हैं इंग्लिश में, ए ई आई ओ यू। तो ये सब है स्वर, तो फाइव वाउल्स हो गए हैं। लेकिन हमने कॉन्सेंट्रेट करना है वाउल साउंड। तो वाउल साउंड कौन से हैं? वो है स्वर ध्वनि। तो जितने भी अ से अह तक लेटर्स हैं ये सब वाउल्स के साउंड्स हैं। तो जब आप किसी भी वर्ड को प्रोनाउंस करोगे तो प्रोनाउंस करते हुए उस वर्ड में जितने भी स्वर की ध्वनि आएगी उतने ही उसमें syllables होंगे। चलिए हम एग्जाम्पल से समझते हैं। अब जैसे आप ये वर्ड लेते हो फायर, अब इस वर्ड में देखिए जब आप इसे प्रोनाउंस करोगे तो आप इसे बोलोगे फायर। तो इस वर्ड में कौन सी स्वर ध्वनि है? तो यहाँ पे फायर, आ जो है साउंड आ रहा है, फायर, तो आ साउंड आया इस वर्ड में। तो यहाँ पर वन Syllable है क्योंकि सिर्फ इसको प्रोनाउंस करते हुए एक ही वाउल साउंड आया है, इसीलिए इसमें वन Syllable है। ऐसे ही हम एक दूसरा वर्ड लेते हैं, वो है रियल। अब रियल को जैसे हम प्रोनाउंस करेंगे रियल, तो रियल में री ई साउंड आया, अ, अ साउंड आया, तो इसमें टू स्वर हो गए, तो ये टू syllables वर्ड है, तो इसमें टू syllables आया। तो आपने ये नहीं देखना है कि यहाँ पर आई या ई आगे वाउल्स हैं ये, तो यहाँ पे टू होने चाहिए syllables. आपने लेटर्स नहीं देखने हैं, आप सिर्फ वाउल साउंड्स देखोगे कि जब आप उसको प्रोनाउंस करोगे तो प्रोनाउंस करते हुए जितनी स्वर ध्वनियाँ उसमें आएगी उतने ही उसमें syllables होंगे। तो सिर्फ यहाँ पे साउंड चेक किया जाता है syllables को देखने के लिए। ऐसे ही नेक्स्ट वर्ड है अमेजिंग। तो अमेजिंग को हम प्रोनाउंस करते हैं जैसे, तो इसमें कौन से वाउल साउंड्स है? तो एक तो अ वाउल साउंड आया, मे, मे में ए साउंड आ गया, जी तो ई साउंड आया, तो इसमें थ्री syllables हुए। तो जब आप इस वर्ड को प्रोनाउंस करोगे तो प्रोनाउंस करते हुए थ्री वाउल साउंड्स आते हैं, जिसकी वजह से इसमें थ्री syllables हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं comparative adjectives के और देखते हैं कि इसको बनाने की रूल्स क्या हैं।
सो comparative adjectives क्या होते हैं? We use comparative adjectives to make comparisons. Comparative adjectives का यूज हम करते हैं कंपैरिजंस के लिए, तुलना के लिए। जब आप किसी की तुलना करते हो किसी के साथ, तो यहाँ पर किसी की तुलना किसी एक के साथ होगी, वहां पर हम comparative adjectives का यूज करेंगे। So use to compare one thing with another, सिर्फ एक चीज के साथ तुलना होगी। सो, उसको बनाने का रूल क्या है, वो डिपेंड करता है नंबर ऑफ syllables, कि कितने syllables हैं वर्ड में, उसके अकॉर्डिंग ही comparative adjectives को बनाया जाता है। अब जैसे अगर वन Syllable वर्ड है, जैसे we use E R with one syllable words और with some two syllable words, तो ई आर एक सफिक्स है जो लगाया जाता है वन Syllable वर्ड्स के साथ या कुछ with some two syllable words, मतलब ज़्यादा नहीं, कुछ दो Syllable वर्ड्स के साथ लगाया जाता है, लेकिन मोस्टली वन Syllable वर्ड्स के साथ हम ई आर सफिक्स लगाते हैं। नेक्स्ट है कि हम मोर वर्ड यूज करते हैं विद टू और मोर Syllable वर्ड्स के साथ। अगर दो या दो से ज़्यादा Syllable वर्ड्स होंगे तो वहाँ पर हम मोर यूज़ करेंगे। जैसे हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, लार्ज। अब लार्ज में आ साउंड है, ये एक वन Syllable वर्ड है, तो इसीलिए हम यहाँ पर ई आर सफिक्स लगाएंगे। यहाँ पर ऑलरेडी ई है तो हम यहाँ पर सिर्फ आर लगाएंगे, तो ये बन जाएगा लार्जर। ऐसे ही नेक्स्ट वर्ड है ब्यूटीफुल, तो इस वर्ड में हमें चेक करना पड़ेगा कि नंबर ऑफ syllables कितने हैं, तो यहाँ पर थ्री हैं, ब्यू टी फुल, ठीक है, ब्यूटीफुल थ्री Syllable वर्ड है और यहाँ पर हम मोर यूज़ करेंगे क्योंकि थ्री में टू और मोर, मतलब दो से अगर ज़्यादा हो तो आप मोर यूज़ करोगे, दो या दो से ज़्यादा, तो यहाँ पर हमने मोर ब्यूटीफुल यूज़ किया है। तो ऐसे ही है superlative adjectives. तो superlative adjectives को बनाने के रूल क्या हैं वो हम देखते हैं। We use superlative adjectives to make comparisons. तो superlative adjectives को भी हम comparisons के लिए यूज़ करते हैं, तुलना करने के लिए यूज़ करते हैं। We use superlative adjectives to compare more than two things. Superlative adjective का यूज़ हम करते हैं अगर आप किसी की तुलना किसी ज़्यादा के साथ कर रहे हो, उसमें हम superlative adjectives का यूज़ करते हैं।
और इसको बनाने के रूल क्या हैं, वो सेम नंबर ऑफ syllables पे डिपेंड करेंगे। अगर वन Syllable वर्ड है या फिर कुछ टू Syllable वर्ड्स हैं तो वहाँ पर हम ई एस टी लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सम क्यों यूज़ किया है, क्योंकि टू Syllable वर्ड्स में कुछ आ, आ, ऐसा है कि कुछ ऐसे टू Syllable वर्ड्स होते हैं जहाँ पर हम ई एस टी लगाते हैं सफिक्स, और कुछ ऐसे टू Syllable वर्ड्स होते हैं जहाँ पर हम मोस्ट यूज़ करते हैं। तो टू Syllable वर्ड्स जो होते हैं वो दोनों तरह से यूज़ किए, किए भी जाते हैं, और कुछ जिसमें ई एस टी लगाया जाता है और कुछ जिसमें मोस्ट लगाया जाता है, वो हम आगे पढ़ेंगे। सो, यहाँ पर ये है कि इसको बनाने का रूल ये है कि superlative adjective को जब आप बनाते हो वो डिपेंड करता है नंबर ऑफ syllables. अगर वन Syllable वर्ड होगा या कुछ, मोस्टली नहीं, कुछ टू Syllable वर्ड्स होंगे, वहाँ पर हम ई एस टी सफिक्स लगाएंगे और मोस्ट यूज़ किया जाएगा विद टू और मोर Syllable वर्ड्स के साथ। जैसे यहाँ पर लार्ज है, लार्ज एक वन Syllable वर्ड है तो यहाँ पर हम ई एस टी लगाएंगे, ई ऑलरेडी है तो एस टी लग जाएगा, लार्जेस्ट। और ऐसे ही नेक्स्ट है ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल एक थ्री Syllable वर्ड है तो यहाँ पर हम मोस्ट लगाएंगे तो मोस्ट ब्यूटीफुल। तो ये है superlative adjectives कि यहाँ पर किसी एक सब्जेक्ट का किसी ज़्यादा, मतलब दो से ज़्यादा चीज़ों के साथ अगर कंपेयर करते हो तो वहाँ पर आप superlative adjectives का यूज़ करोगे। So now the question is how to form comparative and superlative adjectives. अब हम इनको किस तरह से बनाएं, कैसे बनाया जाता है इनको, तो ये हम देखते हैं। इसके भी रूल्स हैं, चलिए समझते हैं। जैसे हम सबसे पहले हम अकॉर्डिंग टू द syllables करते हैं। अब वन Syllable adjectives लेते हैं, तो वन Syllable adjectives के लिए रूल नंबर वन, जितने भी वन Syllable adjectives हैं तो वो उनसे कंपैरेटिव और superlative adjectives को बनाना बहुत ही इजी है। जैसे वी है, we usually add E R E S T to one syllable words in order to make comparatives and superlatives. तो मोस्टली हम ई आर लगाते हैं Comparatives adjectives के लिए और ई एस टी लगाते हैं superlative adjectives के लिए, वो भी अगर वर्ड वन Syllable हो। तो हम देखते हैं कंपैरिजन्स इनका। अब जैसे यहाँ पर है positive adjective, comparative adjective and superlative adjective. ये Adjective की तीनों डिग्रीज हैं। positive adjective जो होते हैं वो बेसिक Adjectives ही होते हैं।
जैसे कि long, old, cold, cheap, rich, small, ये सब वन Syllable वर्ड्स हैं, तो इन सब में एक ही स्वर ध्वनि है। अब जैसे लॉन्ग को अगर हम कंपैरेटिव में चेंज करेंगे तो हम ई आर लगाएंगे, अगर सुपरलेटिव में चेंज करेंगे तो हम ई एस टी लगाएंगे एंडिंग में। तो लॉन्ग का हो जाएगा लॉन्गर, लॉन्गेस्ट, ओल्ड का ओल्डर, ओल्डेस्ट, कोल्ड का कोल्डर, कोल्डेस्ट, चीप का चीपर, चीपेस्ट, रिच का रिचर, रिचेस्ट, स्मॉल का स्मॉलर, स्मॉलेस्ट। सेकेंड रूल है we usually add R S T to one syllable words or adjectives ending in E in order to make comparatives and superlatives. अगर कोई वन Syllable word E से उसकी एंडिंग हो रही हो तो वहाँ पर हम आर यूज़ करेंगे comparative adjective की फॉर्मेशन के लिए और एस टी यूज़ करेंगे superlative adjectives की फॉर्मेशन के लिए। जैसे कि ये सब जितने भी वर्ड्स हैं positive adjectives, ये सब वन Syllable वर्ड्स हैं, तो यहाँ पर एक ही स्वर ध्वनि है। तो यहाँ पर हम देख सक-, सकते हैं कि ये जितने भी वर्ड्स हैं इन सब की एंडिंग ई से हो रही है, तो यहाँ पर हम आर लगाएंगे comparative adjective के लिए और एस टी लगाएंगे superlative adjective के लिए। तो रेयर का हो जाएगा रेयर, रेयरेस्ट, फाइन का फाइनर, फाइनेस्ट, नाइस का नाइसर, नाइसेस्ट, वाइज का वाइजर, वाइसेस्ट। तो ये सब हैं, आ, कंपैरेटिव और superlative adjectives. नेक्स्ट है rule number 3 for one syllable word. If an adjective ends in a vowel consonant letter, अगर उनकी एंडिंग की कॉम्बिनेशन वी सी है, वाउल कॉन्सोनेंट, तो कॉन्सोनेंट आपको पता है, अ, जितने भी व्यंजन हैं वो सब कॉन्सोनेंट्स हैं। Then we double the last consonant letter of an adjective और add R S T in order to make comparatives and superlatives. तो एग्जाम्पल्स के थ्रू मैं आपको बताती हूँ। जैसे ये सब हैं पॉजिटिव और ये कंपैरेटिव और ये superlative adjective है। तो positive adjective जो है ये बेसिक Adjectives हैं, तो ये हैं बिग, थिन, हॉट, फैट। अब आपको पता है कि वाउल्स कौन से होते हैं, तो यहाँ पर हमने वीसी लेटर्स देखना है, ध्वनि नहीं देख रहे हैं। तो वाउल्स हैं 5, ए ई आई ओ यू। तो जितने भी लेटर्स हैं, अल्फ़ाबेट हैं, तो उन सब में वाउल्स को छोड़ के जितने भी लेटर्स हैं वो सब कॉन्सोनेंट्स हैं।
अगर किसी वर्ड की, किसी Adjective की एंडिंग वी सी से हो रही हो, मतलब पहले वाउल आ रहा हो फिर कॉन्सोनेंट लेटर आ रहा हो, तो हम क्या करेंगे, लास्ट कॉन्सोनेंट को हम डबल कर देंगे। अब जैसे यहाँ पर देखिए आई क्या है, वी है, वाउल है और जी एक कॉन्सोनेंट है, तो यहाँ पे वी सी कॉम्बिनेशन आ गया। तो वी सी कॉम्बिनेशन के लिए क्या होगा, जी डबल हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा बिगर। यूज हम वही करेंगे, E R for comparative and E S T for superlative, लेकिन हमने वी सी रूल लगाना है यहाँ पर। यहाँ पे वाउल कॉन्सोनेंट का कॉम्बिनेशन आ रहा है, तो बिग का हो जाएगा बिगर, बिगेस्ट, तो सिर्फ यहाँ पर लास्ट लेटर डबल हो जाएगा। ऐसे ही थिन है, थिन में आई एक वाउल साउंड है और एक वाउल लेटर है, साउंड नहीं देखना आपने। एन एक कॉन्सोनेंट लेटर है, तो एन को हम डबल कर देंगे, थिनर, थिनेस्ट। ऐसे ही ओ एक वाउल है, टी एक कॉन्सोनेंट लेटर है, तो यहाँ पर टी जो है वो डबल हो जाएगा, हॉटर, हॉटेस्ट। ऐसे ही फैट, फैटर, फैटेस्ट। तो ये सब हैं comparative and superlative adjectives जिसमें हम वीसी रूल लगाएंगे और जिसमें लास्ट जो लेटर है वर्ड का वो डबल हो जाएगा। अब हम देखते हैं टू syllables Adjectives, वो Adjective जिसमें टू syllables होते हैं। जैसे rule number four, if an adjective ends in a consonant plus Y letters, we change Y to I E R और I E S T. अगर कोई Adjective एक कॉन्सोनेंट और Y लेटर से उसकी एंडिंग हो रही है तो हम वहाँ पर Y को हटाकर I E R लगाएंगे और I E S T लगाएंगे सुपरलेटिव के लिए। अब ये यहाँ पर देखिए, जो वर्ड है वो टू कलर से हाईलाइटेड है, जिसका मतलब ये है कि यह, ये जो वर्ड है इसमें टू syllables हैं। तो हैप्पी में हैप्पी ये टू Syllable है, तो यहाँ पर इस वर्ड में जो P है वो एक कॉन्सोनेंट है, उसके बाद Y आया है यहाँ पर, इसीलिए हम Y को हटाकर I लगाएंगे, फिर उसके बाद E R लग जाएगा कंपैरेटिव के लिए, और यहाँ पर Y को हटाकर I लग जाएगा और E S T लग जाएगा फॉर superlative adjective के लिए। ऐसे ही बिजी है, तो बिजी में ये टू syllables हैं जो ब्लू और येलो से हाईलाइटेड हैं, तो यहाँ पे बिजियर, बिजिएस्ट।
और ऐसे ही सिली, सिली में वाई हटाकर आई लग जाएगा और E R for comparative, sillier, silliest. ऐसे ही लकी, लकियर, लकीएस्ट। तो ये सब है कंपैरेटिव एंड Superlative Adjective अगर टू Syllable वर्ड्स होगा और जिसकी एंडिंग सी वाई से होगी, कॉन्सोनेंट और वाई लेटर से। रूल नंबर फाइव है most of two syllable adjectives also form comparatives and superlatives with more and most apart from those ending in Y. जैसे केयरलेस, ये टू Syllable वर्ड है, केयर देन लेस, तो यहाँ पर यूज होगा more, more careless, most use होगा सुपरलेटिव के लिए, मोस्ट केयरलेस। तो आपने याद रखना है। ऐसे ही यूजलेस है, more useless, most useless. Boring, more boring, most boring. Worried, more worried and most worried for superlative adjective. अब है रूल नंबर सिक्स। रूल नंबर सिक्स में है few two syllable adjectives can take either E R, E S T और मोर और मोस्ट। कुछ टू Syllable वर्ड्स या तो ई आर यूज़ करते हैं फॉर कंपैरेटिव के लिए और ई एस टी यूज़ करते हैं फॉर Superlative Adjective के लिए, और सेम यही वर्ड्स मोर यूज़ करते हैं फॉर कंपैरेटिव के लिए और मोस्ट यूज़ करते हैं फॉर सुपरलेटिव। मतलब दोनों ही तरह से आप इनको यूज़ कर सकते हो टू Syllable Adjectives को। तो जैसे क्लेवर है, क्लेवर को आप क्लेवरर या क्लेवरेस्ट भी बोल सकते हो, और या फिर आप यूज़ कर सकते हो मोर क्लेवर या फिर मोस्ट क्लेवर। ऐसे ही सिंपल है, ये सब टू Syllable वर्ड्स हैं, सिंपल है, simpler, more simple, simplest, most simple, मतलब दोनों ही तरह से यूज़ किए जा रहे हैं two syllable adjectives. Quiet, quieter, more quiet या quietest, more, most quiet. Gentle, gentler, more gentle, gentlest, most gentle. तो ये हैं टू Syllable Adjectives जिनको हम दोनों ही तरह से यूज कर सकते हैं। अब है थ्री और मोर Syllable Adjectives, वो Adjectives जो तीन या तीन से ज़्यादा हो। जैसे थ्री और more syllable adjectives form comparatives and superlatives with more and most. तो इन सब में मोर और मोर यूज़ किया जाता है Comparatives के लिए और मोस्ट यूज़ किया जाता है Superlatives के लिए। तो जैसे इंटेलिजेंट, तो इंटेलिजेंट में क्या है, ये फोर Syllable Adjective है, तो इंटेलिजेंट, तो यहाँ पर हम मोर यूज़ करेंगे, मोर इंटेलिजेंट, देन Superlative के लिए मोस्ट इंटेलिजेंट। ऐसे ही इंपॉर्टेंट थ्री Syllable Adjective है, वन टू देन थ्री, तो यहाँ पर मोर इम्पॉर्टेंट, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। ऐसे कन्वीनियंट जो है ये थ्री Syllable है, तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे more convenient and most convenient. Comfortable, comfortable जो है ये फोर Syllable Adjective है और यहाँ पर हम यूज़ करेंगे more comfortable for comparative and most comfortable for superlative adjectives. Some exceptions are there. There are some irregular degrees of adjectives. तो कुछ इरेगुलर डिग्रीज भी होती हैं जो तीनों में अलग-अलग होती हैं। जैसे इरेगुलर डिग्रीज ऑफ Adjectives हैं, जैसे गुड, गुड का हम यूज़ करेंगे कंपैरेटिव के लिए बेटर, देन Superlative के लिए best, good, better, best. Well के लिए यूज़ करेंगे बेटर, बेस्ट। ऐसे ही बैड, वर्स, वर्स्ट। तो ये सब हैं वन Syllable, ये वन Syllable ऐसे वर्ड्स हैं। ऐसे ही टू Syllable वर्ड्स हैं मैनी, मैनी में टू syllables आते हैं तो मैनी का हो जाएगा more, most. Little, less, least, ये टू Syllable हैं। देन फार, ये वन Syllable है। फार का हम यूज़ कर सकते हैं फार्दर या फर्दर, और Superlative के लिए हो जाएगा फारदेस्ट या फर्देस्ट। तो ये डिस्टेंस के लिए यूज़ किया जाता है फार्दर को। तो ऐसे ही यहाँ पर हम देख सकते हैं जितनी भी इरेगुलर डिग्रीज ऑफ Adjectives हैं, तो यहाँ पर कोई ध्यान नहीं देना पड़ता कि ये वन Syllable है, टू है, ये थ्री है, तो ये इन सब के कंपैरेटिव और superlatives जो होंगे वो अलग होंगे, इरेगुलर होंगे। So thank you for watching this video. This is all about the rules for making comparative and superlative adjectives. Kindly subscribe and share our videos. अगर आपको ये videos पसंद आती है, मेरे लेसन्स आपको अच्छे लगते हैं, आपको समझ में आते हैं, तो प्लीज़ Subscribe कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए videos को। Thank you so much for watching this video.